अगर आप Quotation में Bank detail को अपडेट करना चाहते हैं एंड Quotation में आप चाहते हैं अपना टर्म एंड कंडीशन मेंशन करना, तो ये आप कैसे कर सकते हैं Tally Prime में, ये मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाली हूँ। नमस्ते दोस्तों, मैं Suman sharma आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Suman Education hub में। तो आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं जो आप Quotation पार्टी को देते हैं, तो Quotation में अगर आप टर्म एंड कंडीशन अपने कंपनी की मेंशन करना चाहते हैं, अपने कंपनी का Bank detail मेंशन करना चाहते हैं, तो आप कैसे कर सकते हैं Tally Prime में। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एंड आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आप सभी लोगों से, अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आए हैं एंड न्यू व्यूअर हैं तो मेक श्योर मेरे चैनल को लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलिएगा, इससे इन फ्यूचर जो भी वीडियोस मैं अपलोड करूँगी उसकी नोटिफिकेशन आपको साथ के साथ मिलती रहेगी एंड आप मेरी किसी भी वीडियोस को मिस नहीं कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं एंड देख लेते हैं कि कैसे ये सारी चीज़ें आपको Tally Prime में करना है।
चलिए देख लेते हैं कि Quotation का वाउचर आपको Tally Prime में कैसे क्रिएट करना है। तो गेटवे ऑफ Tally से आपको क्रिएट पे जाना है, उसके बाद हम जाएंगे वाउचर टाइप पे एंड यहीं से आपको Quotation का वाउचर क्रिएट करना है। मैंने ऑलरेडी क्रिएट किया है, मैं आपको शो करती हूँ। ऑल्टर पे जाके वाउचर टाइप पे एंड यहाँ देखिए Quotation से मैंने क्रिएट किया हुआ है। इस टाइप से वाउचर का नेम Quotation रख सकते हैं आप and select type of voucher में आपको सेल्स ऑर्डर रखना है and activate this type of voucher में यस कर दीजिए। मेथड ऑफ वाउचर नंबर में आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, ऑटोमेटिक सेलेक्ट कर सकते हैं, न्यूमेरिकल कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ देखिए इसको सेव कर लीजिए। अब मैं आपको शो करती हूँ गेटवे ऑफ Tally से डी एस एस प्रेस करेंगे हम एंड देखिए जो हमने क्रिएट किया था Quotation वाउचर वो आपको यहाँ पे ब्लू कलर में मैंने हाईलाइट कर दिया है। अब एक एंट्री करके शो करती हूँ। सपोज़ कीजिए कि किसी को हमें Quotation देना है तो गेटवे ऑफ Tally से वी प्रेस करना है, राइट हैंड साइड से अदर वाउचर पे क्लिक करके यहाँ से Quotation का जो वाउचर है वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। डेट चेंज कर लीजिए, उसके बाद पार्टी अकाउंट नेम सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ से आप ऑल्ट से प्रेस करके न्यू पार्टी का लेजर भी क्रिएट कर सकते हैं। अब उसके बाद हमें नेम ऑफ आइटम, जिस प्रोडक्ट का आप Quotation बना रहे हैं वो प्रोडक्ट सेलेक्ट कर लीजिए, क्वांटिटी सेलेक्ट कर लीजिए, जिस रेट से आप कर रहे हैं वो रेट सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद इसके ऊपर हम टैक्स अप्लाई करेंगे C G S T and S G S T, क्योंकि हम लोकल पार्टी के लिए बना रहे हैं। इस टाइप से जो Quotation है वो रेडी हो चुका है। अब मैं आपको शो करती हूँ, हम प्रिंट पे जाएंगे, करेंट पे जाएंगे एंड इसका प्रिंट प्रीव्यू देख लेते हैं। तो यहीं से एफ फोर प्रेस करेंगे तो ये जूम हो जाएगा। देखिए Quotation आपको शो हो रहा है। नीचे जब आप देखेंगे कहीं पे भी आपको Bank detail और कंपनी का टर्म एंड कंडीशन शो नहीं हो रहा है, तो कैसे शो होगा, चलिए कॉन्फ़िगरेशन करते हैं। तो सबसे पहले हम वाउचर में कॉन्फ़िगरेशन करेंगे टर्म एंड कंडीशन को।
इनेबल करेंगे। तो यहाँ पे गेटवे ऑफ Tally पे जाइए और वहाँ से आपको जाना है ऑल्टर पे। उसके बाद हम जो Quotation का वाउचर टाइप में जाके ओपन कर लेंगे, Quotation को ओपन कर लीजिए। अब यहाँ देखिए सेट ऑल्टर डिक्लेरेशन, इसको आपको यस करना है। ऑलरेडी इसमें बाय डिफ़ॉल्ट Tally Prime से डिक्लेरेशन होता है, अगर आपको ये सेम रखना है तो आप रख सकते हैं, अदरवाइज़ आप इसको डिलीट कर लीजिए। एंड जो भी आपके कंपनी का टर्म एंड कंडीशन जो भी नॉर्म्स हैं वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो जो भी कंडीशन आपको रखना है यहाँ पे आप टेक्स्ट कर सकते हैं अपने मैसेज को, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे एग्जांपल दे देती हूँ। टर्म एंड कंडीशन कर देते हैं। एंड सपोज़ कीजिए कि जो आप मटेरियल सेल, सेल करते हैं उसको आप वापस नहीं लेते हैं, तो यहाँ पे आप डिक्लेरेशन दे सकते हैं, we are here declare that once good sold will not taken back. कुछ इस टाइप से जो भी आप डिक्लेरेशन देना चाहते हैं वो अपने टर्म एंड कंडीशन में आप यहाँ पे टेक्स्ट कर सकते हैं, पॉइंट वाइज भी कर सकते हैं एंड इसको सेव कर लीजिए। तो मैं आपको शो करती हूँ। अगेन हम उस Quotation को ओपन कर लेते हैं, देखते हैं कि ये टर्म एंड कंडीशन वहाँ पे एक्टिवेट हुआ है या फिर नहीं। तो यहाँ देखिए Quotation में हम जाएंगे एंड उसके बाद यहाँ पे जो हमने Quotation जस्ट बनाया था उस पे जाना है, प्रिंट पे जाना है, करेंट पे, एंड इसका प्रीव्यू हम देख लेते हैं। तो जैसे आप स्क्रॉल डाउन करके नीचे आएंगे, देखिए डिक्लेरेशन में आपको term and condition and we are declare that good one sold will not taken back, कुछ जो भी आप यहाँ पे मेंशन करेंगे वो आपको यहाँ पे मैसेज शो होगा। अब Bank details को कैसे आपको इनेबल करना है, तो यहीं पे हम करेंगे कॉन्फ़िगर पे क्लिक एंड उसके बाद नीचे आप स्क्रॉल डाउन करते हुए आएंगे तो कंपनी डिटेल्स में आपको शो Bank details शो होगा। एंटर प्रेस करके आपको यस कर लेना है एंड बैंक नेम में एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे लिस्ट ऑफ बैंक ओपन हो जाएगा एंड आपकी कंपनी में जितने भी बैंक हैं वो आपको शो होंगे एंड जिस भी बैंक को आप Quotation पे मेंशन करना चाहते हैं उस बैंक को यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। मैंने एसबीआई बैंक कर लिया है। अब चलिए प्रिंट प्रीव्यू देख लेते हैं। तो प्रीव्यू पे हम क्लिक करेंगे। अब स्क्रॉल डाउन करके नीचे हम आएंगे तो देखिए मैं आपको शो करती हूँ। सबसे पहले यहाँ देखिए कंपनी Bank detail आपको शो हो रही है, बैंक का name, account number, IFS and जो डिक्लेरेशन चाहिए था हमें, टर्म एंड कंडीशन जो चाहिए था वो भी हमें यहाँ पे शो हो रहा है। तो इस टाइप से आप Tally Prime में अपने Quotation में Bank details को इनेबल कर सकते हैं एंड जो टर्म एंड कंडीशन आप मेंशन करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं, जैसे मैं आपको इस वीडियो में शो की हूँ।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेकआउट करना ना भूलिएगा, वहाँ मैं सारे अकाउंट से रिलेटेड लिंक्स प्रोवाइड कर दूँगी, आप उन सारे वीडियो को वॉच कर सकते हैं। और आप चाहें तो मेरे चैनल को सर्च भी कर सकते हैं। मेरे चैनल का नेम है Suman Education hub. आपको वहाँ प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप प्लेलिस्ट भी वॉच कर सकते हैं। प्लेलिस्ट आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा, तो डेफिनेटली प्लेलिस्ट को वॉच कीजिएगा। Tally एंड अकाउंट से रिलेटेड और भी अगर वीडियोस चाहिए तो मुझे अप्रिशिएट कीजिए मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करके। I hope जो ये वीडियो मैंने आप लोग के साथ शेयर की है, ये वीडियो आप सभी लोग के लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर हेल्पफुल रही हो तो एक छोटा सा काम कर दीजिएगा, चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
Thank you and keep watching my videos.